आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है the real image and virtual image. हमें इन दोनों के बीच में डिस्टिंग्विश करना है। तो हम लोग डिस्टिंग्विश करना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम लोग लिखते हैं Real image और फिर बात करते हैं Virtual image की। अब देखो, Real image जैसे उसका नाम सजेस्ट कर रहा है कि ये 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 जो image है ये बेसिकली रियलिटी में बन रही है, रियल रियल ये image बन रही है, सच में ये image बन रही है, पर यहाँ वर्चुअल मतलब सच में image नहीं बन रही है। इसका क्या मतलब है, Real image में the image is formed by actual intersection of reflected या रिफ्रैक्टेड रेज। तो किसी मिरर या फिर किसी लेंस के बाद जब कोई लाइट रे पास करती हैं तो या तो रिफ्लेक्टेड हो जाएंगी या रिफ्रैक्टेड हो जाएंगी। तो इन इनके अगर रियलिटी में एक्चुअली ये लोग इंटर, इंटरसेक्ट करते हैं ना, तो जो image बनती है वो Real image है। पर Virtual image ऐसा नहीं है कि the image is formed when the reflected or refracted rays appear to meet when extended backwards. अगर हम रिफ्लेक्टेड या रिफ्रैक्टेड रेज को पीछे की तरफ एक्सटेंड करें और तब हमें लगे कि वो पीछे कहीं मीट कर रही हो सकती हैं, तो वो Virtual image बनाते हैं, क्योंकि रियलिटी में ये लोग मीट नहीं कर रहे। ठीक है, इसका एक basic एग्जांपल देख सकते हो। मैं एक बहुत सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ। दो रेज आ रही हैं, कन्वर्जिंग लेंस है, तो ये दोनों रेज इस पॉइंट में मीट कर गई, तो यहाँ जो image बनी है Real image है, क्योंकि रियलिटी में लाइट जो है यहाँ जो रिफ्रैक्टेड रेज है इंटरसेक्ट कर रही है। पर अगर मैं इसी के अगेंस्ट ये एग्जाम्पल दिखा दूँ, दो लाइट रेज आ रही हैं, डाइवर्जिंग लेंस है, तो ये रेज अलग अलग हो गई, देख सकते हो। तो आप दूर दूर जा रही हैं, कभी मिलेंगी तो है नहीं, पर अगर मैं इनको पीछे एक्सटेंड कर दूं तो ऐसा लग रहा है ये यहाँ मीट कर रही हो सकती हैं, राइट, अपीयर टू मीट, क्योंकि रियलिटी में मीट नहीं कर रही, सिर्फ अपीयर हो रहा है, यहाँ मीट कर रही हो सकती हैं। तो इस केस में जो image बनी वो Virtual image बनी। इतना क्लियर है। अब और छोटी छोटी दो तीन प्रॉपर्टीज के बारे में देख लेते हैं। तो अगली प्रॉपर्टी तो हम ये बोल सकते हैं कि Real image के केस में image हमेशा इन्वर्टेड बनती है। Image is always inverted. और जब Virtual image बनती है तो जो image है ये इरेक्ट बनती है, ठीक है। और क्या हम बात कर सकते हैं, और लास्ट जो इनकी एक और डिफरेंस है वो ये कि image can be obtained on screen, की जो image बन रही है ना वो एक्चुअली हम यहाँ पे अगर स्क्रीन रख दें तो हमें यहाँ वो image बनती दिखेगी, पर इसके केस में अगर यहाँ स्क्रीन रख दोगे तो सिंस कोई रेस सच में मीट तो कर नहीं रही थी, हमारी आईज को लग रहा है कि मीट कर रही हो सकती है पर एक्चुअली तो नहीं हो रही, इसलिए यहाँ अगर आप एक, अ, स्क्रीन रख भी दोगे तब भी कोई image देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ हम बोल सकते हैं image can not be obtained on a screen, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन अब सबको समझ में आ गया होगा और इनके बीच में डिफरेंसेस भी क्लियर हो गए होंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।